नमस्कार दोस्तों, my channel DC EDUCATION में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से प्रैक्टिस सेट नंबर नाइन का अध्ययन करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट दोस्तों Sk Jha Sir के साइंस जीके का है और इसमें प्रीवियस इसमें पूछे गए प्रश्न हैं और ये आपके आगामी exams railway group D, NTPC इत्यादि एग्जाम्स के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किसी वस्तु पर किया गया कार्य निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता है? प्रयुक्त बल पर, वस्तु के द्रव्यमान पर, विस्थापन पर, बल और विस्थापन के बीच कोण पर। आंसर करिए दोस्तों। आंसर नंबर बी, वस्तु के द्रव्यमान पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मामले में कोई कार्य नहीं होता है? एक पवन चक्की कुएं से पानी निकाल रही है, एक गधा अपनी पीठ पर वजन लेकर चल रहा है, सुमन एक फूल में तैर रही है, एक इंजन ट्रेन को खींच रहा है। किसमें कोई कार्य नहीं होता है? आंसर करें दोस्तों। आंसर नंबर बी, एक गधा अपनी पीठ पर वजन लेकर चल रहा है, इस पे कोई कार्य नहीं किया जा रहा है। एक व्यक्ति लिफ्ट के अंदर वजन पैमाने पर खड़ा है और लिफ्ट ऊपर की ओर तेजी से चलना शुरू कर देती है तो पैमाना वजन अधिक दिखाएगा, पैमाना वजन कम दिखाएगा, पैमाना शून्य दिखाएगा, पैमाना कोई विक्षेपण नहीं दिखाएगा बल्कि वह वास्तविक वजन दर्शाएगा। आंसर करें दोस्तों। दोस्तों जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है, लिफ्ट जब ऊपर की ओर जाती है तो वस्तु का भार अधिक होता है। जब लिफ्ट नीचे की ओर आ-, आती है तो वस्तु का भार अ-, कम होता है। वस्तु का भार कम होता है, कम इसलिए होता है क्योंकि जैसे जैसे पृथ्वी के पास में आती है तो गुरुत्वाकर्षण बल अधिक कार्य करता है और जैसे जैसे कोई वस्तु पृथ्वी से दूर जाती है तो गुरुत्वाकर्षण धीरे धीरे कम हो जाता है, तो इसलिए वस्तु का भार अधिक होने लगता है। तो इसका आंसर नंबर होगा ए, पैमाना वजन अधिक दिखाएगा। अगला क्वेश्चन है, पैमाना कोई भी आकार में बदलाव, आकार में बदलाव के कारण शरीर द्वारा प्राप्त ऊर्जा को कहा जाता है। गुरुत्वीय स्थैतिक ऊर्जा, प्रत्यास्थ स्थैतिक ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा, मांसपेशी ऊर्जा। आंसर करें दोस्तों।
आंसर नंबर बी, प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा। अगला क्वेश्चन है, हवा में ध्वनि तरंगें होती हैं, हवा में ध्वनि तरंगें होती हैं, प्रवर्धित, अनुप्रस्थ, अनुदैर्ध्य, लंबी। आंसर करें दोस्तों। हवा में ध्वनि अनुदैर्ध्य होती हैं, कैसी होती हैं दोस्तों? अनुदैर्ध्य। आंसर नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ध्वनि और प्रकाश तरंगों के बारे में सही है? दोनों अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं, दोनों अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं, ध्वनि तरंग अनुप्रस्थ तरंग होती है लेकिन प्रकाश तरंग अनुदैर्ध्य तरंग होती है, ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग होती है लेकिन प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ होती हैं। इनमें से कौन सा आंसर होगा? आंसर करें दोस्तों, वीडियो को पॉज करें, आंसर करें, बाद में देखें कि आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। आंसर नंबर डी, ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंग होती हैं लेकिन प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ तरंग होती है। ध्वनि तरंग कैसी होती है? अनुदैर्ध्य तरंग होती है। प्रकाश तरंग कैसी हो? अनुप्रस्थ तरंग होती है। अगला क्वेश्चन है, एक समुद्री सर्वेक्षण जहाज समुद्र के तल पर एक ध्वनि तरंग भेजता है जो 2.5 सेकंड के बाद एक प्रतिध्वनि या अनुगुंज प्राप्त करता है। समुद्री जल में ध्वनि की गति, गति 1200 मीटर पर सेकंड है। ध्वनि की गहराई बताएं। ध्वनि की गहराई बताएं। हाँ दोस्तों, v बराबर यानी चाल v बराबर 1200 मीटर, ठीक है, टाइम 2.5 सेकेंड, 2.5 सेकेंड लगता है। मान लिया कोई ये जहाज़ है, जहाज़ से सिग्नल भेजा गया और हमको प्रतिध्वनि, प्रतिध्वनि ये जितनी दूरी चली है उतनी दूरी तो सुनाएगी है, यानी 1200 मीटर ये है और तो 1200 रिप-, रिपीट होगी, यानी इतनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगी। तो v बराबर, v बराबर दोस्तों हो जाएगी टू डी, ये भी d है और ये भी डिस्टेंस है, d फॉर डिस्टेंस, तो two D upon T, upon T formula होता है v बराबर यानी चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, तो उसी प्रकार यानी चाल हमारी क्या है v बराबर, v बराबर two D, distance two D upon T, तो इसमें रख देते हैं दोस्तों, यानी अब यहाँ से निकाल लेते हैं टू डी बराबर v into T upon two, यहाँ से कैंसिल करते हैं, यहाँ टू लगाते हैं, तो यह डी बराबर v into T upon two, तो दोस्तों ये हो जाएगा यानी डिस्टेंस निकल के आएगी v into T upon two में रख देते हैं तो v कितनी है बारह सौ, बारह सौ इंटू टाइम कितना है टू पॉइंट फाइव यानी ढाई सेकेंड अपान टू, टू से इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, ये बचेगा छः सौ, छः सौ और छः सौ की ढाई से गुणा करवाएंगे यानी टू पॉइंट फाइव से गुणा करवाएंगे तो ये दोस्तों हो जाएगा पंद्रह सौ। कितना हो जाएगा पंद्रह सौ, डिस्टेंस है तो मीटर में होगी, डिस्टेंस है तो मीटर में होगी, तो इसका आंसर दोस्तों होगा डी यानी पंद्रह सौ मीटर। अगला क्वेश्चन है, ऐसी वस्तुएं जो खुद प्रकाश उत्पन्न नहीं करती उन्हें क्या कहा जाता है? आंसर करें दोस्तों, ऐसी वस्तुएं जो खुद का प्रकाश नहीं करती हैं ऐसी वस्तुओं को क्या कहते हैं? पारदर्शी वस्तुएं कहते हैं, परभासी वस्तुएं कहते हैं, अप्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं, प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। आंसर करें दोस्तों, आंसर नंबर सी यानी अप्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि आप एक दर्पण में देखते हैं और पाते हैं कि छवि आपसे छोटा है तो दर्पण का प्रकार है समतल उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, समतल दर्पण और उत्तल दर्पण। तो कैसा दर्पण है दोस्तों? आंसर करें। आंसर नंबर डी यानी उत्तल दर्पण। दोस्तों उत्तल दर्पण में ड्राइवर के पास में जो मिरर लगा होता है, जो शीशा लगा होता है, ये पीछे की वस्तुओं को छोटे करके दिखाता है, वास्तविक और सीधी। तो ये दो, दोस्तों कौन मिरर लगा होता है? उत्तल दर्पण लगा होता है, उत्तल दर्पण लगा होता है। और कार के हेडलाइटों में, कार के हेडलाइटों में दोस्तों अवतल दर्पण लगा होता है। कैसा दर्पण लगा होता है? अवतल दर्पण। अगला क्वेश्चन है, एक समतल दर्पण के लिए छवि होती है, एक समतल दर्पण के लिए छवि होती है वास्तविक और पार्श्व सीधी, वास्तविक और सीधी, आभासी और पार्श्व सीधी, आभासी और पार्श्व उल्टी। आंसर करें दोस्तों, एक समतल दर्पण के लिए छवि कैसी होती है? आंसर नंबर डी यानी आभासी और पार्श्व उल्टी, आभासी और पार्श्व उल्टी। आम्लिक के आधार पर कौन सा सही है? लाल लिटमस को नीला कर देता है, ओ एच आयन को जलीय माध्यम में पेश करता है और पिघली हुई स्थिति में निष्प्रभावीकरण दर्शाता है और ज-, जली और घुली हुई स्थिति में विद्युत का संचालन करता है। आंसर करें दोस्तों, आंसर करें।
आंसर नंबर सी, यानी अम्लीय के आधार पर कौन सा सही है, यानी निष्प्र निष्प्रभावीकरण दर्शाता है। ये क्या दर्शाता है? निष्प्रभावीकरण दर्शाता है। ओ OH ये क्षारीय होता है, ओ एच आयन अगर हो तो क्या दोस्तों क्षारीय होता है। जब एच प्लस आयन हो तो क्या होगा? ये अम्लीय होगा। इसमें ओ एच माइन जो है ओ एच है तो ये अम्लीय हो, ए, वो सॉरी क्षारीय होगा। अगला क्वेश्चन है, जब सोडियम बाइकार्बोनेट को पीएच पेपर की पल, पट्टी पर रखा जाता है तो पट्टी का रंग कैसा दिखाई देता है? हरा हो जाता है, परि, परिवर्तित नहीं होता है, नीला हो जाता है, पीला हो जाता है। आंसर करें दोस्तों। जब सोडियम बाइकार्बोनेट यानी खाने का सोडा, सोडियम बाइकार्बोनेट को पीएच पेपर की पट्टी पर देखा जाता है तो पट्टी का रंग कैसा हो जाता है? आंसर करें। आंसर नंबर बी, यानी परिवर्तित नहीं होता है, परिवर्तित नहीं होता है। सामान्य रूप से एक उदा उदासीनीकरण अभिक्रिया को किस रूप में लिखा जाता है? क्षार प्लस अम्ल बराबर जल प्लस गैस, क्षार प्लस अम्ल बराबर लवण प्लस जल, क्षार प्लस अम्ल बराबर लवण प्लस गैस, क्षार प्लस अम्ल बराबर लवण प्लस अवक्षेप। आंसर करें दोस्तों, ये आंसर नंबर बी, यानी क्षार प्लस अम्ल बराबर क्या बनता है? लवण, नमक और जल। लेड नाइट्रेट को जोरदार ढंग से गर्म करते समय निकलने वाली लाल भूरे रंग की गैस का नाम बताएं। लाल भूरे रंग की गैस का नाम बताएं। नाइट्रिक ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और di nitrogen oxide, nitrogen पैटो पेंटोक्साइड। आंसर करें दोस्तों, आंसर नंबर बी, यानी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। अगला क्वेश्चन है, गैस का उप, उपयोग चिप को ऑक्सीकृत होने से रोकने के लिए किया जाता है। किसका प्रयोग जो है चिप को ऑक्सीकृत होने के लिए किया जाता है? एच टू का, एन टू का, सी एल टू का, ओ टू का। हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन, ऑक्सीजन किसका किया जाता है दोस्तों? आंसर करें, आंसर नंबर बी, यानी नाइट्रोजन एन टू। अगला क्वेश्चन है, जलाने पर निम्नोक्त में से कौन सी धातु ज्वाला को पीला रंग प्रदान करती है? Sodium, calcium, potassium, barium. Answer करें दोस्तों, आंसर करें, आंसर नंबर बी, यानी पोटेशियम। जलने पर निम्नोक्त में से कौन सी धातु ज्वाला को पीला कर देती है? तो पोटेशियम धातु तो है ज्वाला को पीला कर देती है। अगला क्वेश्चन है, जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल के बने घोल के मध्य से बिजली पारित होती है तो कौन सा उत्पाद बनता है? जब सोडियम क्लोराइड के पानी में बने घोल के मध्य से बिजली पारित होती है, प्रवाहित होती है तो कौन सा उत्पाद बनता है? सोडियम और पानी, sodium oxide, sodium chlorine, sodium hydroxide. Answer करें दोस्तों, आंसर नंबर डी यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी OH। अगला क्वेश्चन है, पाचन के बाद कार्बोहाइड्रेट को परिवर्तित कर दिया जाता है, ग्लाइकोजन को, ग्लूकोज को, अमीनो अम्ल में, वसा युक्त अम्ल में। आंसर करें दोस्तों, आंसर नंबर बी यानी ग्लूकोज। पाचन के बाद कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में परिवर्तित कर दिया जाता है। गले में किसके कारण छल्ले मौजूद होते हैं? उपास्थि के कारण, जोड़ के कारण, स्नायु के कारण, इरोलर के कारण। आंसर करें दोस्तों, आंसर नंबर ए उपास्थि, उपास्थि के कारण। अगला क्वेश्चन है, पाचन के दौरान पित्त की भूमिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आंसर करें। और ये लास्ट क्वेश्चन है, वसा का अवशोषण, वसा का पायसीकरण, वसा का उत्सर्जन, वसा का पाचन। आंसर करें, आंसर नंबर बी यानी वसा का पायसीकरण। दोस्तों ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था और ये आने वाले रेलवे ग्रुप डी, एनटीपीसी इत्यादि एग्जाम्स के लिए अति महत्वपूर्ण है दोस्तों। प्रत्येक क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन है दोस्तों, ये प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए क्वेश्चन है दोस्तों। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि मुझे वो मोटिवेशन मिले, इसी प्रकार से मैं और भी वीडियो बना सकूं जो आपकी इस प्रकार से मदद कर सकूं। इस बार रेलवे पार, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। आपसे रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो को देखते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं जो आप लोगों को नोटिफिकेशन इसका पहुंच जाए। अब, अब मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।